अभी कुछ टाइम पहले इंडिया ने चाइना के एक लोन के अगेंस्ट Sri Lanka को ऑफर किया था एक 12 मिलियन डॉलर्स का ग्रांट, जिससे कि वो लोग एक रिन्यूएबल एनर्जी सिस्टम इंस्टॉल करा सकेंगे अपने तीन आइलैंड्स पर। अभी लगभग एक महीने से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं थी इस ऑफर पर, लेकिन फाइनली अब Sri Lanka ने इस ऑफर पर कॉन्फर्मेशन दे दिया है। क्या है इस पूरी डेवलपमेंट का मतलब और कैसी ये इंडिया के लिए एक अच्छी खबर है, यही हम जानेंगे आज के इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, StudyGlows में आपका स्वागत है। मैं हूं शशांक पांडे। आप ये द हिंदू का आर्टिकल देख सकते हैं, जिसके हिसाब से इंडियन पावर प्रोजेक्ट्स ने रिप्लेस कर दिया है चाइनीज़ वेंचर्स को Sri Lanka में। हुआ यह है कि अब से लगभग एक साल पहले Sri Lanka ने क्लियर कर दिया था एक ऐसे चाइनीज़ प्रोजेक्ट को जिसके हिसाब से चाइना की एक कंपनी साइनोसॉर ई टेक विन बिल्ड करने वाली थी हाइब्रिड रिन्यूएबल एनर्जी सिस्टम्स का प्रोजेक्ट पाक स्ट्रेट में लोकेटेड Sri Lanka के तीन आइलैंड्स डेल्फ्ट, नैना थिवू और अनालाई थिवू पर। अब इंडिया को इस पूरे इशू में प्रॉब्लम इस बात से नहीं थी कि एक चाइनीज़ कंपनी Sri Lanka में कोई प्रोजेक्ट पर काम करने वाली है, बल्कि इस डील का मेन फैक्टर जिससे इंडिया को इश्यूज थे वो थी इस प्रोजेक्ट की लोकेशन। जैसे कि आप देख सकते हैं कि पाक स्ट्रेट में सिचुएटेड ये तीनों आइलैंड डेल्फ्ट, नैना थिवू और अनालाई थिवू इंडिया से बहुत ही एक नॉमिनल डिस्टेंस पर है। स्पेशली ये आइलैंड जिसका नाम है डेल्फ्ट, ये इंडिया से मात्र 50 किलोमीटर की दूरी पर है और बिल्कुल इस आइलैंड से इंडिया की इतनी कम दूरी और उन पर भी चाइनीज़ फुटस्टेप्स का एग्जिस्ट करना इंडिया के लिए एक थ्रेटनिंग सिचुएशन तो थी ही, लेकिन ये सिचुएशन और बुरी तब हो जाती है जब रिपोर्ट्स बताती हैं कि चाइना बस डेल्फ्ट आइलैंड पर ही नहीं रुकना चाहता, बल्कि इंडिया से मात्र 22 किलोमीटर दूर कच्चा थीवू आइलैंड्स पर भी एक बुरी नज़र डाले हुए हैं। अब कच्चा थीवू आइलैंड जो कि एक टाइम पर इंडिया का पार्ट था, उसके बारे में ऐसा सुनने को मिलना बहुत ही कंसर्निंग सिचुएशन तो थी ही इंडिया के लिए, और इसीलिए राज्यसभा में श्री वाइको जी द्वारा पिछले साल जब ये पूछा गया कि क्या इंडिया ने प्रोटेस्ट रजिस्टर कराया है कच्चा थीवू में बन रहे इस प्रोजेक्ट के बारे में, मिनिस्टर डॉक्टर एस जयशंकर ने इसका रिप्लाई करते हुए कहा था कि ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि कच्चा थीवू आइलैंड्स पर ऐसी कोई कंस्ट्रक्शन होने वाली है। हालांकि उन्होंने डेल्फ्ट, नैना थीवू और अनालाई थीवू पर बनने वाले प्रोजेक्ट को ज़रूर कंफर्म किया था। इसके बाद कई रिपोर्ट्स भी आई थी जिसके हिसाब से इंडिया ने एक स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट लॉन्च किया था Sri Lanka के ऐसे टेंडर्स अवार्ड करने के अगेंस्ट, जिसके बाद दिसंबर 2022 में चाइना ने खुद ही रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स को सस्पेंड कर दिया था, ये क्लेम करते हुए कि इस प्रोजेक्ट को एक सिक्योरिटी थ्रेट था एक थर्ड पार्टी से। अब ऑब्वियसली हम सब लोग जानते हैं कि ये थर्ड पार्टी किसे कहा जा रहा है और किसकी बात हो रही है। ये प्रोजेक्ट तो ज़रूर सस्पेंड कर दिया चाइना ने, लेकिन ये पूरी चीज़ Sri Lanka के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक था उस कंट्री के लिए जो कि एम कर रही थी 2025 तक अपनी 75% एनर्जी रिन्यूएबल सोर्सेज जनरेट करने की। शायद इस चीज़ को गवर्नमेंट ने भी नोटिस किया और इस चाइनीज़ लोन के अगेंस्ट इंडिया ने ऑफर किया एक 12 मिलियन डॉलर्स का ग्रांट इस महीने के मिड में Sri Lanka को। और अब जब फॉरेन मिनिस्टर डॉक्टर एस जयशंकर पहुंचे हैं Sri Lanka में अपनी विजिट के लिए, Sri Lanka के साथ बायलैटरल टॉक्स और बिम्स्टेक समिट के लिए, तब ये न्यूज़ आई है कि इंडिया ने साइन कर लिया है agreement in renewable energy power plants को सेटअप करने का। हालांकि अभी ऑफिशियली ये रिवील नहीं किया गया है कि ये प्रोजेक्ट्स उन्हीं आइलैंड्स पे बनेंगे या नहीं, लेकिन इससे इंडिया की एक सब्सटैंशियल विक्ट्री ज़रूर बताया जा रहा है।
अब एक कंसर्न जो आपके दिमाग में आ सकता है, वो ये है कि इंडिया को ग्रांट देने की क्या ज़रूरत थी? अगर चाइना इसे लोन पर कर रहा था तो हम क्यों नहीं लोन पर कर सकते थे? तो आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा कि इसके पीछे का रीज़न है, श्रीलंका जिस इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रहा है, वहाँ ऐसे प्रोजेक्ट्स में उनसे लोन का रीपेमेंट एक्सपेक्ट करना पहली चीज़ तो सही नहीं होगा, क्योंकि उस कंट्री पर ऑलरेडी अपनी जीडीपी से ज़्यादा का डेट रीपेमेंट बाकी है। वो कंट्री आईएमएफ से बेल आउट सीख कर रही है। उस कंट्री को एसेंशियल कमोडिटीज़ को परचेज करने के लिए इंडिया से लाइन ऑफ़ क्रेडिट लेना पड़ रहा है। तो वहाँ पर उनसे ऐसा एक्सपेक्ट करना ठीक नहीं होगा। और दूसरी चीज़, श्रीलंका जो कि आज की डेट में एक बहुत ही बुरी एनर्जी क्राइसिस से सफ़र कर रहा है, जिसकी नेसेसिटी है रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट्स को सेटअप करना, उस पर इंडिया अगर पैसे कमाए तो पहली चीज़ तो वो ह्यूमैनिटेरियन नहीं होगा। और दूसरा, ऐसा करने से इंडिया को भी बहुत नेगेटिवली परसीव किया जाएगा श्रीलंकन लोगों के द्वारा। अब कई बार ऐसा कहा जाता है कि श्रीलंका भारत के खिलाफ चाइना कार्ड खेलने और अपने जोग्राफिकल पोजीशन का लाभ उठाने का आदी है, और ये चीज़ बिल्कुल सच हो सकती है इस केस में, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि ऐसे केस में जहाँ बस हमसे कुछ पचास किलोमीटर की दूरी पर चाइनीज़ प्रेजेंस होने के चांसेस हैं, उसे अवॉइड करने के लिए अगर हमें ऐसा करना पड़े तो ये एक बुरी डील नहीं है अगर इंडिया अपनी सिक्योरिटी के लिए कंसर्न है। चाइनीज़ वर्कर्स और चाइनीज़ कंपनीज जिनकी वर्ल्ड वाइड एक बहुत ही शेडी रेपुटेशन है, अगर इंडिया उन्हें अवॉइड करना चाहता है और अगर एक दूसरा हम्बनटोटा पोर्ट बनने से रोकना चाहता है तो ये बिल्कुल भी एक बुरी डील नहीं है। इन शॉर्ट आप इसे एक प्राइस समझ सकते हैं जो कि इंडिया को पे करनी पड़ रही है अपनी सिक्योरिटी के लिए। ये था एंड इस वीडियो का। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और अगर आप कच्चा थीवू आइलैंड और उसके बारे में और जानना चाहते हैं कि कैसे वो इंडिया का पार्ट था, कैसे वो श्रीलंका का पार्ट बना, तो कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उस पर भी एक वीडियो ज़रूर बना सकता हूँ। Thank you.